Hello guys, welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिटेल syllabus बात करेंगे Jharkhand SSC JSSC JE की जो वैकेंसीज आने वाली है 2021 पहले बोल रहा था, लेकिन अब 2022 हो गया है। तो Jharkhand JUNIOR ENGINEER में जितनी भी वैकेंसीज आएगी तो उसमें चाहे इलेक्ट्रिकल, सिविल एंड मैकेनिकल हो, तो उसका जो general engineering का syllabus होगा वो क्या होने वाला है उसके बारे में इस लेक्चर या वीडियो में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो डिस्कस करने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल Engineer Mind को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। तो general engineering का जो syllabus है वो हर एक ब्रांच को पढ़ना पड़ता है, civil, electrical, mechanical, सारा ब्रांच का, सारे ब्रांच का syllabus general engineering का सेम होता है। आप किसी भी ब्रांच के हैं, आपको general engineering में जितना syllabus दिया है वो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। हाँ, अब बात रही वैकेंसी कब आएगी, तो वैकेंसी जैसे ही आएगा तो हम तुरंत अपने चैनल से अपडेट कर देंगे। और जितनी वैकेंसीज आती है तो आप देखते ही होंगे अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो जितनी भी गवर्नमेंट जॉब्स की वैकेंसीज आती है तो उसके बारे में मैंने तुरंत अपडेट दे देता हूँ। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि जितनी भी इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड जो अपडेट्स हो, और हम एक जनवरी से स्टार्ट भी करेंगे जो general engineering का syllabus है उसको कवर करने का कोशिश भी करेंगे। और जितनी भी general engineering के syllabus है वो हम लोग डिस्कस भी करेंगे। हर रोज़ क्या करेंगे, दस क्वेश्चंस डेली, एक पेपर का दस क्वेश्चंस हम लोग, जब एक पेपर कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद फिर दूसरा पेपर का दस क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे इस चैनल के माध्यम से। तो आज हम लोग बताने वाले कि general engineering में क्या-क्या पढ़ना है, कौन-कौन सा पेपर पढ़ने से हमारा मार्क्स स्कोर हो जाएगा general engineering में, क्योंकि Jssc je की जो वैकेंसी आएगी तो उसमें 120 मार्क्स general engineering का होगा and one twenty sorry one twenty questions general engineering का होगा and one twenty questions branch paper होगा। अगर आपका सिविल है, इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है तो आपका 120 क्वेश्चंस ब्रांच पेपर से होगा एंड 120 क्वेश्चन general engineering से होगा। तो जो भी स्कोरिंग होगा वो general engineering में जिसका अच्छा स्कोर होगा वही इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकता है, I think. But अगर आपका ब्रांच पेपर बहुत ज़्यादा अच्छा है तो आप ब्रांच पेपर को ज़्यादा कवर कीजिए और general engineering अगर एवरेज भी जाएगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वैकेंसीज की बात करें तो वैकेंसी जब भी आएगी तो बता दिया जाएगा, आप उसका क्वेश्चंस मत करना। और जब भी वैकेंसीज आती है तो मैं बता ही देता हूँ, लेकिन वैकेंसीज की अब क्वेश्चंस एक आ रहा होगा आप लोग के मन में कि सिविल के लिए कितनी सीट होगी, तो सिविल के लिए सीट के बारे में मैंने पहले भी बता दिया है, तो वो लिंक आइकन पे दिया है। इससे अप्रोक्स सीटें जो खाली है वो पच्चीस सौ के अप्रोक्स में सिविल के लिए ओनली Junior engineering का सीट खाली है, बट एक बार में वैकेंसी आ जाए तो सबका सिलेक्शन हो जाएगा। क्या पता गवर्नमेंट फिफ्टी फिफ्टी करके लाएगी वैकेंसीज, इसीलिए थोड़ा कहना मुश्किल है, लेकिन पच्चीस सौ के अप्रोक्स सीट खाली है सिविल के लिए। मैकेनिकल के लिए अप्रोक्स वही तीन सौ सीटें आएगी और इलेक्ट्रिकल के लिए लगभग चार सौ, साढ़े चार सौ के आसपास में वो सीट आएगी Junior engineering की, क्योंकि Mechanical का सीट थोड़ा हर एक डिपार्टमेंट में कम रहता है, थोड़ा नहीं बहुत ही कम रहता है, और इलेक्ट्रिकल के लिए तो हर एक डिपार्टमेंट में सीटें रहती है। तो जैसे ही अपडेट आएगा तो हम अपने चैनल के माध्यम से आपको अपडेट दे देंगे। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल्स में general engineering साइंस, जो कि Jharkhand Jssc je में ये 120 क्वेश्चंस पूछा जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि क्या-क्या पढ़ना है। पहले हम लोग हिंदी में डिस्कस करेंगे, इसके बाद फिर इसको इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट करेंगे। तो जिन लोगों को हिंदी में समझ में आ रहा है तो वो हिंदी में देखना, और जिन लोगों को हिंदी में समझ में नहीं आता है तो वो लोग इंग्लिश के लिए वेट करो। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, इसको स्किप करेंगे वीडियो को तो क्या होगा कि समझ में नहीं आएगा, तो इसको स्किप करने से बेनिफिट नहीं है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना। तो पहला हमारा है इंजीनियरिंग यंत्र विज्ञान मैकेनिक्स। इसमें सामान्य संतुलन समीकरण प्रयोग, गति समीकरण कार्य, शक्ति ऊर्जा, ये सब पढ़ना है। सर्वेक्षण एवं माप, जिसको सर्वेइंग एंड मेजरमेंट बोलते हैं, इसमें डिस्टेंस, दूरी एवं क्षेत्र माप, दिशा की माप और स्लोप की त्रिकोणीय माप, उत्तोलन एवं ऊंचाई, ये जितना भी सिलेबस है ये सब पढ़ना है। इसके बाद तीसरा पेपर है इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग सामग्री और उनका निर्माण, इंजीनियरिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन। इसमें से जो है ईटा, चूना, सीमेंट, छर्री, ये सब आपको पढ़ना है और इंग्लिश में थोड़ा हम समझाएंगे डिटेल्स में तो समझ में आएगा। एंड चौथा पेपर जो है जो कि general engineering में आएगा, तो उसमें इंजीनियरिंग मितव्ययिता और प्रबंध इंजीनियरिंग। इसके बाद पांचवा पेपर जो है परिवहन फेनोमेनन, जिससे कि ट्रांसपोर्टेशन से क्वेश्चन पूछा जाएगा। एंड छठा पेपर जो है हमारा ऊर्जा रूपांतरण। तो ये सिलेबस हमारा क्या है, general engineering का है। तो ये general engineering का हिंदी में सिलेबस है, इसीलिए उतना समझ में नहीं आया। अब हम लोग इंग्लिश में डिस्कस करते हैं, डिटेल्स में डिस्कस करेंगे कि सर्वेइंग में क्या पढ़ना है, इसके बाद इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में क्या पढ़ना है, ट्रांसपोर्टेशन में क्या पढ़ना है, इलेक्ट्रिकल में क्या पढ़ना है, प्राइमरी इंजीनियरिंग जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे में जो रहता है प्राइमरी इंजीनियरिंग, प्रारंभिक इंजीनियरिंग, तो इसमें क्या पढ़ना है इसके बारे में भी हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। एलिमेंट्री इंजीनियरिंग एंड पर्यावरण इंजीनियरिंग, तो इसमें क्या क्या पढ़ना है वो भी हम लोग इंग्लिश में डिस्कस करेंगे। चलिए इंग्लिश में डिस्कस करते हैं, इंग्लिश में ज़्यादा समझ में आएगा डिटेल्स में। तो general engineering साइंस का इंग्लिश मॉडल में हम लोग आ गए हैं। तो इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में पढ़ना है simple application of equilibrium equation, equation of motion, work, power and energy, ये इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का syllabus है। इसके बाद सर्वेइंग एंड मेजरमेंट का syllabus है distance and area measurement, measurement of direction, slope, elevation and height, common survey instruments, energy meter and their principle of working, electrical shop instrument, ammeter, volt meter, charge meter, insulation tester, mechanical shop measurement instrument, linear and angular measurement, straight flatness, roundness measurement. Next paper जो है हमारा general engineering का वो है क्या क्या पढ़ना है, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स पढ़ना है, सर्वेइंग पढ़ना है, सॉलिड मैकेनिक्स पढ़ना है। Solid means mechanics means soil soil mechanics, sorry solid mechanics means strength of materials. General stress, solid mechanics में जनरल स्ट्रेस पढ़ना है, strain and consisting loss, transformation of stress and strain, strain energy, analysis of beam, column and shaft shear centre, unsymmetrical bending. तो ज़्यादा syllabus नहीं है general engineering साइंस का। इंजीनियरिंग मटेरियल्स एंड कंस्ट्रक्शन पढ़ना है, जिसमें bricks, lime and cement, aggregate, cast iron, steel, non ferrous material, timber, paint and miscellaneous materials, consideration of construction of masonry floors and walls, testing of engineering materials. तो ये इंजीनियरिंग मटेरियल्स एंड कंस्ट्रक्शन में पढ़ना है हम लोग को। और सॉलिड मैकेनिक्स जो है वो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स जो है वो सेम है। सॉलिड मैकेनिक्स किसी किसी यूनिवर्सिटी में सॉलिड मैकेनिक्स रहता है और किसी किसी यूनिवर्सिटी में स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स रहता है, सोम जिसको हम लोग बोलते हैं। इसके बाद हम लोग चार पेपर डिस्कस कर लिए, एक इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, दूसरा सर्वेइंग, तीसरा स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल जिसको सॉलिड मैकेनिक्स बोलते हैं, चौथा जो है वो इंजीनियरिंग मटेरियल्स एंड कंस्ट्रक्शन। पांचवा अब हम लोग elementary engineering and electric circuit, जिसमें कि आप लोग फर्स्ट ईयर में पढ़े होंगे, मैं भी पढ़ा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं पढ़ा हूँ। तो फर्स्ट ईयर में हर किसी का बेसिक electrical engineering रहता है, तो कोई वी के मेहता का बुक पढ़ता था, कोई बहुत सारा बुक रहता था, तो वी के मेहता, एच के मेहता, शायद एग्जैक्ट नेम पता नहीं, लेकिन वी के मेहता का बुक रहता था इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। और बी डबल ई का बुक जो रहता था बेसिक electrical engineering, जो कि फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा जाता था, तो उसमें अशफाक हुसैन का बुक रहता था।
बी डबल ई के लिए। एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए वी के मेहता का बुक रहता था। तो elementary engineering and electric circuit में हम लोग को क्या पढ़ना है, थेवेनिन थ्योरम पढ़ना है, circuit law, principle of superposition, the introduction of periodic function, series and parallel connection in steady AC, alternating current circuit having an induction resistance and capacitance, junction transistor, junction diodes, equivalent circuit, common emitter equivalent circuits, magnetic circuits, ideal transformation, ideal transformer, transformer as circuit element, electromagnetic energy conversion, DC and AC motor and generator performance, engineering economy and measurement. तो engineering इकोनॉमी एंड मेजरमेंट में क्या पढ़ना है वो देखते हैं हम लोग। ये सारा पेपर आपको पढ़ना है general engineering में, चाहे कोई भी ब्रांच हो, civil, electrical, mechanical कुछ भी हो, ये पढ़ना ही पड़ेगा आपको, क्योंकि 120 क्वेश्चंस general engineering से आने वाला है आपका Jharkhand Jssc je में। तो नेक्स्ट हमारा है paper engineering economy and measurement. इसमें पढ़ना है economy, principle of engineering project planning, CPM and PERT. CPM का फुल फॉर्म होता है क्रिटिकल पाथ मेथड, और पर्ट का होता है project evaluation and review technique. Construction equipments पढ़ना है and safety analysis of rates of important construction. तो ये सिविल वाले पढ़े होंगे, मैकेनिकल वाले के लिए ये पढ़ना पड़ेगा। एंड इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी, जिसमें कि water pollution, air pollution, ecology ये रहेगा। Fluid mechanics and fluid machinery, laminar and turbulent flow, ये हर एक ब्रांच पढ़ा होगा, civil, electrical, mechanical. Concept of the boundary layer, continuity equation, Bernoulli's equation, energy equation, flow measurement, dimensional analysis and modelling, one dimensional study, impulse and reaction turbine, Pelton wheel turbine, reciprocating and centrifugal pumps. तो इसमें कुछ कुछ है जो कि मैकेनिकल वाले का syllabus है, ये जैसे reaction and turbine, impulse and reaction turbine, Pelton wheel turbine, reciprocating and centrifugal pumps, ये सब मैकेनिकल वाले का syllabus है। But fluid mechanics and fluid machinery her branch लगभग पढ़ता है। और नेक्स्ट पेपर जो है general engineering का, heat transfer and thermodynamics. Thermodynamics भी फर्स्ट सेमेस्टर में या सेकंड सेमेस्टर में फर्स्ट ईयर में हर एक ब्रांच को पढ़ा जाता है, जो कि बेसिक साइंस में आता है। लेकिन यहाँ पर कुछ स्टैंडर्ड syllabus है और जो कि मैकेनिकल वाले स्पेशली पढ़ते हैं इसको अप्लाइड थर्मोडायनेमिक में, तो एटीडी में। तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स देखते हैं हम लोग कि हीट ट्रांसफ़र एंड थर्मोडायनेमिक्स में क्या क्या पढ़ना है। Production of heat transport single and multi layer bodies, natural forced convection, heat transfer concept of the thermal boundary layer, Stefan Boltzmann law, the law of radiation, Kirchhoff's law, the concept of black and grey bodies, thermodynamics process first and second law of thermodynamics, Carnot cycle, Otto cycle, diesel cycle, Rankine cycle. तो ये सब कार्नोट साइकिल ये जो है तो अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स एटीडी जो मैकेनिकल वाले पढ़ते हैं उनके लिए है। तो आपको ये सारा पेपर पढ़ना पड़ेगा general engineering का कवर करने के लिए, क्योंकि 120 मार्क्स का क्वेश्चंस, 120 क्वेश्चंस इससे आ रहा है। या तो दो मार्क्स का क्वेश्चन हो सकता है या तो वन मार्क्स का क्वेश्चन हो सकता है। मार्क्स का पता नहीं है बट डिटेल्स में दे दिया गया है कि हमने लास्ट वीडियो में बताया भी था जब जेएसएससी की अपडेट आई थी। तो 120 क्वेश्चंस रहेगा general engineering से। अब एक मार्क्स का भी हो सकता है या दो मार्क्स का भी हो सकता है। तो इतना पेपर पढ़ना है, engineering mechanics, surveying and measurement, solid mechanics, engineering materials and construction, elementary engineering electric circuit, engineering economy and measurement, environmental and ecology, fluid machinery and fluid mechanics, heat transfer and thermodynamics. तो ये syllabus हम लोग एक एक पेपर का जो दस दस क्वेश्चन होगा, अगर एक पेपर मेरा पाँच दिन में कंप्लीट हो जाता है तो पाँच दिन के बाद फिर हम लोग नेक्स्ट पेपर जैसे स्टार्ट किए सॉलिड मैकेनिक्स से, तो सॉलिड मैकेनिक्स में अगर पाँच दिन में हमारा ये सारा syllabus कवर हो जाएगा जो टॉपिक्स है, तो फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे इंजीनियरिंग इकोनॉमी एंड मेजरमेंट, उसी टाइप से अगर ये कंप्लीट हो जाएगा तो फिर, लेकिन कंटिन्यू जो भी सब्जेक्ट पढ़ाएंगे तो वो कंटिन्यू चलेगा हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल engineer mind को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो। तो नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।